Hello friends, welcome back to my channel life of Ragini. कैसे हैं आप सब? मैं अभी मॉर्निंग से आप आज का vlog स्टार्ट कर रही हूँ और खुशू चला गया है स्कूल। मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट हो चुका है और पूरी किचन समेटनी बाकी है, तो मैंने सोचा चलो आज vlog अभी यहीं से ही स्टार्ट कर लेते हैं क्योंकि फिर लेट हो जाता है ना। तो सारी किचन में एक के बाद एक चीज़ें मैं पहले रख लूँगी, जो भी वॉश करनी है वो वॉश में रख दूँगी क्योंकि मेड का भी आने का टाइम हो जाएगा, आधे घंटे के अंदर वो भी आ जाएगी। और जो बर्तन धुले हुए थे वो भी वो भी मैंने समेट दिए हैं। पूरी किचन साफ़ करनी है, क्लीन करनी है थोड़ी सी, तो वो भी कर लूँगी साथ साथ। और जो भी हम वो मखाने जो मैंने फ्राई किए थे उसके डब्बे रखने थे और घी का भी मैंने डब्बा निकाल के रखा था तो वो भी रख लूँगी। और आज ना दो काम मैंने सोच के रखे हैं। एक तो मेरी बालकनी में जो प्लांट्स है उसकी मुझे आज छटाई करनी है और दूसरा मेरा जो बेडशीट के लिए ना मुझे स्पेस बनानी थी तो उसके लिए भी मैंने ड्रॉवर्स क्लीन करने का सोचा है। तो होपफुली आज मैं दोनों काम कर लूँगी। तो सबसे पहले किचन क्लीन कर रही हूँ और दूध अभी गर्म करने नहीं रख रही हूँ, बास्केट में साइड पे ही रख रही हूँ, तो वो भी क्लीन कर लूँगी सारा कुछ। और जो गैस के ऊपर जो यहाँ पे चिकनाई होती है ना, तो ये वाला लिक्विड बहुत ही अच्छा है, इसको स्प्रे करके ना तुरंत ही सारी चिकनाहट चली जाती है और बहुत इजीली चली जाती है, इसमें कुछ ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत भी नहीं होती। तो किचन में डेली यूज़ के लिए मतलब जितना भी रेगुलरली हम यूज़ करते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। और इसमें डिसइनफेक्टेड भी है तो ज़्यादा इन्फेक्शन के भी कोई चांसेस रहते नहीं हैं। तो बस यहाँ पे सारा कुछ किचन भी क्लीन कर लिया है। और उसके बाद ना मुझे जो मैंने बेडरूम में बाहर से जो अंदर रोड लगवाई थी कर्टन की, तो दोनों बेडरूम के ना कर्टन लगवाने बाकी थे, तो वो भी मैं आज लगा लूँगी क्योंकि काफ़ी दिनों से ना कर्टन भी मैंने बाहर लगा निकाल के रखे थे, तो दो दिन हो गए होंगे, एक दो दिन से बाहर ही रखे हुए थे। और रजाइयाँ भी मैंने समेट के अंदर रखनी है, तो वो भी ये रजाइयों का तो स्पेस कैसे करना है वो मैं आगे आपको vlog में बताती हूँ। तो बस यहाँ पे मैंने लगा दिए हैं कर्टन्स। उसके बाद मैं लगाने जा रही हूँ मशीन, क्योंकि मॉर्निंग का टाइम है और कपड़े वॉश करने दे दूँगी ना तो साथ साथ वॉश होते रहेंगे। और फिर अब तो मौसम इतना अच्छा हो गया ना, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है कपड़े सूखने में, फटाफट से कपड़े भी सूख जाते हैं। तो बस यहाँ पे मैं लगा लूँगी मशीन। और अब ना मैंने पाउडर छोड़ के ना लिक्विड स्टार्ट कर दिया है यूज़ करना। तो बस कपड़े लगा के मैं थोड़ी देर के लिए यहाँ खड़ी रह गई थी और उसके बाद लंच वगैरह किया। और लंच वगैरह करने के बाद सारे किचन फिर से समेटने के बाद आ गई हूँ मैं यहाँ पे बालकनी में। और उस टाइम पे हो रहा होगा करीबन दोपहर का साढ़े बारह एक का टाइम हो रहा होगा इस टाइम। तो सारे जो प्लांट्स थे एक एक करके मैंने नीचे उतारे हैं और बहुत ज़्यादा ना प्लांट्स सूख चुके थे सारे।
ज़्यादातर ना तुलसी जी जो थे वो सूख चुके थे, क्योंकि विंटर्स में ना वो नहीं सरवाइव कर पाते, वो थोड़ा सा ड्राई हो ही जाते हैं। तो कटाई छटाई करने के बाद ना मतलब सेट हो जाते हैं सारे प्लांट्स। तो मेरे पास मोगरे का भी प्लांट है और आ, मेरे पास वो तुलसी जी के भी तीन चार प्लांट्स थे और एक दो प्लांट्स ना सूख चुके थे तो वो मैंने पूरे ही निकाल दिए हैं। और मैंने आपको अपराजिता का भी प्लांट बोला था कि वो भी मुझे अच्छे से मतलब कटाई करनी है, क्योंकि उसकी ना बेल इतनी लंबी हो चुकी थी तो वो ना मतलब पूरा ही ख़राब हो चुका था। तो ये देखिए यहाँ पे इतना सारा कुछ हुआ है और प्लांट्स बिल्कुल मैंने ट्रिम कर दिए हैं बहुत ही अच्छे से। तो ये इसमें नए पत्ते अब ग्रो हो जाएंगे जल्दी से और बहुत अच्छे सा फील हो रहा था। और ये देखिए ये अपराजिता का है और मैंने ना मिट्टी भी थोड़ी सी सही कर दी है। ये देखिए ये सारे स्टेम्स जो सूख चुके थे ना, ये सारा कुछ सूख चुका था, तो पूरी झाड़ियाँ सी निकाल दी है मैंने। और यहाँ पे दो जो गमले हैं खाली, तो उसमें प्लांट सूख चुके थे तो वो मैंने रख दिए हैं, उसमें प्लांट लगवा लूँगी। तो बस ये सब काम करके ना मैं बहुत ही ज़्यादा थक चुकी थी। तो चाय बन रही है साथ साथ, तो अब साथ साथ चाय पी के फिर आपसे मिलते हैं।
नीचे भी।
तो अभी अभी चाय पी है और खुशू यहाँ पे है, ये रहा। खुशू ने सारी जगह पे सब फैला रखा है, टॉयज टॉयज सारी जगह पे। चश्मा पहन लो बेटा, खुशू चश्मा पहन लो फिर देखो। तो अब कह रहा है थोड़ी देर मम्मा टीवी देखना है, तो वो टीवी देखेगा। और मुझे आज मैं सुबह से ना सारी चीज़ों में आज लगी हुई हूँ, तो बहुत सारी चीज़ें आज सेट करनी है। और यहाँ पे भी दाना हुआ है, यहाँ पे भी दाना हो रहा है। और आज ना वो रूम में आ, सेटिंग करनी है मुझे ना, रजाई रखनी है अंदर, वो वाली जो मैंने बोली थी। और एक ब्लैंकेट भी मैंने वॉश कर दिया है, तो वो भी मैं अंदर रख दूँगी अब बेड में। और जो मेरी अलमीरा है ना, उसके नीचे एक अलग से दिया हुआ है, क्या बोलते हैं उसको, ड्रॉवर। तो उसमें ना कुछ मतलब काम की चीज़ ऐसी कोई सेट सेट करके रखी नहीं हुई है मैंने। तो ऐसे ही सब मतलब जो मुझे रखना होता था ना उस टाइम पे, जो भी मन करता था मैं रखती जा रही थी, रखती जा रही थी। तो अभी ना बहुत ही मैस हो रखा है वो वहाँ पे।
ये अक्षय कुमार है।
हाँ जी बेटा,
ये ये अक्षय कुमार नहीं है, वो अक्षय कुमार का सर है।
हाँ उसके सर है। तो खुशू देख रहा है मूवी अक्षय कुमार की। और मैं क्या कह रही थी, हाँ तो वो जो वाला ड्रॉअर है ना, तो उसमें बहुत ही ज़्यादा मैस हो रखा है अंदर, बहुत ही मतलब काम की भी है कुछ, बेकाम की मतलब बेकार की भी चीज़ है, तो वो सारी मुझे निकाल के अलग रखनी है। और वो मैं ना वहाँ सोच रही हूँ कि अब गर्मियों की जो कॉटन की बेडशीट होती है ना, तो मैं वो वहाँ पे लगा लूँ ताकि मुझे इजी हो जाए वहाँ से निकालना और रखना भी, है ना। तो मैंने ये सोचा है, तो अभी मैं वही वाली सेटिंग कर रही हूँ, तो वही कर लेते हैं आज काम। तो चलिए, तो ये वाली जो है ना दोनों रजाई, ये दोनों रजाई और जो मतलब कंबल वगैरह जो भी है अब सर्दियों का सामान, तो वो ना मैं उस बेड के अंदर रख रही हूँ, क्योंकि वहाँ जो डबल बेड का जो मैट्रेस लगाया है ना, तो वो मुझसे बार बार ओपन नहीं होता वो बेड ना, तो इसी वजह से मैंने सोचा है कि अब जो अगली सर्दियों में ही निकालनी है चीज़ें, जैसे कि रजाइयाँ हैं, कंबल है, गरम जो कपड़े अभी पैक करके रखने हैं, वो सारा मैं उस बेड में रखूँगी। बाकी जो मेरे जो ड्रेस है, मतलब सूट है, साड़ी है, जो कि मुझे कभी कभार ज़रूरत पड़ जाती है कोई भी फंक्शन में, है ना, तो इसी वजह से मैं वहाँ पे शिफ्ट कर रही हूँ। और ये वाला जो कंबल है मेरा, ये वॉश हो चुका है। और ये वाला कंबल ना मेरा मशीन में वॉश हो जाता है बहुत अच्छे से, तो ये वॉश कर चुकी हूँ मैं। और एक दो पिल्लो भी जो निकले हुए थे तो वो भी रखूँगी, क्योंकि भैया और आए थे ना दीदी और, तब निकाले थे। और ये वाला मैंने बैग निकाला है क्योंकि इसमें है मेरे गर्मियों के कपड़े, जो कि जो टी शर्ट्स और इस टाइप के मतलब जो मैंने पहन रखा है अभी हाफ स्लीव के और लोअर वगैरह है, तो वो इसमें है जो मुझे चाहिए अभी। और यहाँ पे अभी है कपड़े तय करने वाले। एक्चुअली ना मैं कपड़े तय करने बैठ गई थी और मुझे vlog का याद ही नहीं आया, तो मैं फटाफट से उठी, आधे कपड़े तय किए हैं वहाँ पे भी, यहाँ पे आधे बाकी है, तो फटाफट से तय कर लेती हूँ मैं पहले। तो कपड़े मेरे तय हो चुके हैं सारे और बस मैं लगा दूँगी। और आपको मैं दिखा रही हूँ कि ये देखिए मेरे ये वाले ड्रॉअर की हालत। तो इसमें ना बहुत सारे मेरे स्लिंग बैग और ये सब सामान पड़ा है, जैसे कि बैग्स है, पाउच है, है ना, तो यही सब है ज़्यादातर। और खुशू की जो पुरानी वाली जो ड्रेसेस होती है ना, कृष्णा की, कान्हा जी की और वो सेंटा क्लॉज की, और ये सब चीज़ें भरी हुई है इसमें। तो बस ये क्लीन करूँगी अभी और इसमें कॉटन की बेडशीट वगैरह लगाऊंगी, तो ये वाला मतलब सही रह जाएगा मेरा ना यहाँ पे। तो ये सेट हो चुका है। तो ड्रॉअर खाली हो चुका है ये वाला, और देखिए कितना गंदा हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा गंदा हो रहा है ये।
और यहाँ है सारा सामान जो कि इसमें था, नीचे जो मैंने निकालना है वो निकाल दिया। और ये है Meri shadi ka chuda। शादी का चूड़ा दिखाती हूँ मैं अपनी। तो ये Meri shadi ka chuda है और बहुत ही सुंदर ये देखिए पिकॉक बने हुए थे इस पर। तो मैंने संभाल के रखा है। वैसे तो मम्मी ने बोला था कि या तो रख सकते हो या तो प्रवाहित कर सकते हो, पर <laughs> मैंने नहीं किया है। और ये सारे बैग्स है, स्लिंग्स बैग, और बाकी सारा सामान ही है नॉर्मल सा ये भी। तो अब मैं क्लीन करूँगी अच्छे से इसको, फिर सारी चीज़ें रखूँगी इसमें। तो यहाँ पे ना अच्छे से मैंने सारे चीज़ें निकाल के मतलब ड्रॉर खाली कर दिया है पूरा, और इतनी सारी वेस्ट चीज़ें निकली है ना। और जो कूड़ा था ना वो मैंने एक पॉलीथीन में रख लिया है और अच्छे से अंदर स्प्रे करके ना सारा, पहले तो ड्राई जो भी मिट्टी वगैरह थी वो निकाल ली है और उसके बाद मैंने स्प्रे से क्लीन कर लिया है। तो चलिए कल मिलूंगी नए इंटरेस्टिंग vlog के साथ। Bye bye, take care, good night.